नमस्कार साथियों, मैं अनिल ias point के यूट्यूब चैनल पे आपका एक बार फिर से बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी तक जो है हम लोगों ने पढ़ा था भारतीय मरुस्थल के बारे में, तटीय मैदान के बारे में और प्रायद्वीपीय पठार के बारे में, और उसके पहले मैं हम लोगों ने हिमालय पर्वत और बहुत सारी चीज़ों के बारे में जो है इस चैप्टर में पढ़ा था। तो जिन्हों लो, जिन लोगों ने अभी तक वीडियो नहीं देखी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप जाइए और उस वीडियो को देखिए। जब तक वो वीडियो आप नहीं देखोगे तब तक ये आगे वाली वीडियो आपको समझ में नहीं आने वाली है। तो जिन लोगों ने अभी तक वीडियो नहीं देखा है वो अभी जाके वीडियो को देख लीजिए ताकि ये क्लासेज आपको अच्छे से समझ में आए, है ना। तो आज जो है हम लोग पढ़ने वाले हैं द्वीप समूह के बारे में। किसके बारे में? द्वीप समूह के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे। तो चलिए आज के हम लोग क्लास शुरू करते हैं बिना देर किए हुए। तो आज क्या दिया हुआ है आप पहले ही देख चुके हैं, मतलब कि हम लोगों ने भारत का विशाल, मतलब कि भारत जो है विशाल है, इनको हम लोगों ने पहले मैंने बता दिया है आपको और देख चुके हैं हम लोग पहले ही ना। इसके अतिरिक्त भारत में दो द्वीपों का समूह है, जो उत्तरी मैदान के बारे में देखा और जो है हम लोगों ने देखा प्रायद्वीपीय पठार के बारे में, मरुस्थल के बारे में और तटीय मैदान के बारे में देखा। तो इसके अलावा जो है इन सब के भारत में दो द्वीप समूह भी हैं, मतलब कि जो है भारत में दो द्वीप समूह हैं। द्वीप समूह किसको कहते हैं? ये ऐसे द्वीप है तो समुद्र में जो मतलब ऐसे ऐसे समुद्र मान लो कि ये जो है ऐसे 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 एक मान लो समूह है, ये द्वीप है, ये जो है अपना ये वाला एरिया पूरा द्वीप समूह है और ये समुद्र है, तो इसी को द्वीप कहते हैं। यहाँ पे इंसानों का निवास रहता है, कहीं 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 इंसानों का निवास नहीं होता है, ठीक है, तो उसी को हम लोग द्वीप कहते हैं ना। तो चलिए अब देखते हैं कि दो द्वीपों के समूह भी स्थित है भारत में, है ना। अब देखते हैं आगे, ये देखिए द्वीप कुछ इस प्रकार है, देख रहे हैं ना, ये समुद्र से घिरा हुआ है, ये देखिए समुद्र से घिरा हुआ, और यहाँ पे I think यहाँ पे इंसान नहीं रहते होंगे इस द्वीप पे। तो इस तरह से छोटे भी रहते हैं द्वीप, बड़े भी द्वीप रहते हैं, तो इस प्रकार के द्वीप रहते हैं। तो चलिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है हमको, केरल के मालाबार तट के पास स्थित लक्षद्वीप की स्थिति ज्ञात कीजिए। चलो अभी बताते हैं हम आगे। द्वीपों का एक छोटा प्रवाल द्वीपों से बना है, मतलब कि द्वीपों का एक छोटा, द्वीपों का यह समूह छोटे प्रवाल द्वीपों से बना, किसका? लक्षद्वीप का, ठीक है। इसको पहले लकाद्वीप या मिनिकाय तथा अमीन द्वीप के नाम से जाना जाता है। किसको? जो है इसको लकाद्वीप, मिनिकाय और अमीन द्वीप को नाम को जाना, लक्षद्वीप को, ठीक है। पहले लक्षद्वीप का नाम लकाद्वीप, मिनिकाय तथा अमीन द्वीप। तो इसको नोट्स में आप लोग नोट कर लो क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
आप लोग इस पॉइंट को नोट्स में नोट कर लीजिए क्योंकि इंपॉर्टेंट है, इससे प्रश्न भी बन सकते हैं कि लक्षद्वीप का पहले क्या नाम था, तो आप लोग याद कीजिए लका, लकाद्वीप, मिनिकाय तथा अमीन द्वीप के नाम से जाना जाता था, ठीक है। अब क्या आगे दिए हुए हैं, उन्नीस सौ तिहत्तर में इसका नाम लक्षद्वीप रखा गया। किस मतलब कि जो है लक्षद्वीप का नाम उन्नीस सौ तिहत्तर में रखा गया था लक्षद्वीप। उसके पहले जो है लकाद्वीप, मिनिकाय तथा अमीन द्वीप था, ठीक है। यह बत्तीस वर्ग किमी के छोटे क्षेत्र में फैला है, मतलब कि बत्तीस वर्ग किमी जो इसकी लक्षद्वीप द्वीप की लंबाई है वह बत्तीस वर्ग किमी है, मतलब कि ये बत्तीस वर्ग किमी के छोटे से द्वीप में फैला हुआ है, बत्तीस वर्ग किमी के, ठीक है, समुद्र में। तो ये भी आप नोट कर लीजिए कि लक्षद्वीप जो है बत्तीस किमी वर्ग के छोटे क्षेत्र में फैला हुआ है। कवरत्ती लक्षद्वीप का प्रशासनिक मुख्यालय है। कवरत्ती की लक्षद्वीप की राजधानी का नाम कवरत्ती आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से पता होगा। तो जो है कवरत्ती लक्षद्वीप की प्रशासनिक मुख्यालय है। इस द्वीप समूह पर पादप तथा जंतु के बहुत से प्रकार पाए जाते हैं। इस द्वीप पे जो है मतलब बहुत छोटे छोटे जीव और बहुत सारी चीज़ें इस पे पाई जाती हैं, पादप और मतलब बहुत सारी चीज़ें इस पे पाई जाती हैं। तो ये जो है कि मतलब अनेक प्रकार के पाए जाते हैं। पिटली द्वीप जहाँ मनुष्य का भी निवास नहीं है वहाँ एक पक्षी अभ्यारण्य है। मतलब पिटली द्वीप अभी बताया मैंने ना, कहीं कहीं किसी द्वीप पर इंसानों का निवास होता है, किसी किसी द्वीप पे नहीं होता है। तो पिटली द्वीप जो है यहाँ पे क्या है, इंसानों का निवास नहीं है, यहाँ पे एक पक्षी अभ्यारण्य भी है पिटली द्वीप पे, तो ये याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। अब आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है। अब बंगाल की खाड़ी में उत्तर दक्षिण की तरफ फैले द्वीप समूह, मतलब कि जो है आपको बताया था ना कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में स्थित है, पहले मैंने बताया था ना अंडमान निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में स्थित है और जो है अरल, अरब सागर में लक्षद्वीप फैला हुआ है, ठीक है। तो ये जो है मतलब इस यहाँ पे ये मान लो बंगाल की खाड़ी है, ये देखो ऐसे मान लो मैप कुछ ऐसे इस तरह इंडिया का मान लो, सॉरी मैप थोड़ा सा हमें बनाने की भी कुछ दिन भी बनाया था ना, इस तरह से जो है, सॉरी इस पे बन नहीं पा रहा है मैप। तो मैप जो है कुछ इस तरह से ऐसे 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 मान लो गुजरात हो गया, ऐसे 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 कुछ इस तरह से, मतलब इस तरह से मैप मान लो। तो ये अरब सागर हो गया, ये जो है बंगाल की खाड़ी हो गई, यहाँ पे लक्षद्वीप है, यहाँ पे अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, तो इस तरह से कुछ है, ठीक है। तो अब देखते हैं यहाँ पे दिया हुआ है कि यह समूह बड़े आकार में बड़े संख्या, आगे आकार में बड़े संख्या में जो है बहुल बिखरे हैं, मतलब कि आकार में यह द्वीप समूह मुख्यतः दो भागों में बटा है।
उत्तर में अंडमान तथा दक्षिण में निकोबार। यह माना जाता है कि यह द्वीप निमज्जित मतलब निमज्जित पर्वत श्रेणियों का शिखर है। यह द्वीप समूह देश की सुरक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इन द्वीप समूह में पाए जाने वाले पादप एवं जंतुएं बहुत विविध हैं। ये द्वीप विषुवत वृत्त के समीप स्थित तथा यहाँ की जलवायु विषुवत है और यह घने जंगलों से अनाच्छादित है। ठीक है, तो ये अब देखते हैं, इसके बारे में हम लोग अच्छे से पढ़ते हैं। मतलब कि ये बहुल बिखरे, मतलब कि बिखरा हुआ है ये जो है द्वीप समूह, ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह। आपने मैप में देखा होगा कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है वो मतलब कि दो तीन भागों, मतलब ऐसे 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 जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है ऐसे ऐसे कुछ ऐसे है, फिर ऐसे यहाँ पे जैसे मतलब यहाँ पे पानी का हिस्सा है, ऐसे ऐसे मतलब बिखरा हुआ टाइप का है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो इस इसलिए यहाँ पे यह दो मुख्यतः दो भागों में बटा है, उत्तर में अंडमान और दक्षिण में निकोबार। जो है अंडमान निकोबार इसीलिए नहीं कहा जाता, उत्तर में जो है अंडमान है और दक्षिण में निकोबार है, मतलब दो भागों में ये बटा हुआ है। ठीक है, यह माना जाता है कि यह द्वीप समूह निमज्जित पर्वत श्रेणियों से शिखर, मतलब पर्वत श्रेणियों का शिखर है। मतलब कि ये जो है पर्वत श्रेणियों का एक मत माना जाता है कि जो है यह पर्वत श्रेणियों का शिखर है। यह द्वीप समूह देश की सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। सही बात है कि समुद्र में है तो मतलब पहले ही देश पे कुछ अटैक होने वाला है तो पहले ही मतलब कि पता चल जाए, बंगाल खाड़ी के जरिए अगर कुछ होता है अटैक वगैरह तो पता चल जाता है, तो ये इसलिए भी सुरक्षित मतलब वो है। इन द्वीप समूहों में पाए जाने वाले पादप एवं जंतुओं में बहुत अधिक विविधता होती है। मतलब इन जो है जंतुएं पाए, पाए जाते हैं बहुत अधिक विविधता होती है। ये द्वीप विषुवत वृत्त के समीप स्थित एवं यहाँ की जलवायु विषुवत तथा यह घने जंगलों से, मतलब कि जो है ये घने जंगलों से अनाच्छादित है और यहाँ की जलवायु विषुवतीय है। ठीक है, तो अब आगे कुछ हमको दिया हुआ है यहाँ पे, तो हम लोग देख लेते हैं। प्रवाल के बारे में दिया हुआ है, तो प्रवाल के बारे में हम लोग देख लेते हैं। प्रवाल पॉलिप्स कम समय में तक जीवित रहने वाला सूक्ष्म प्राणी है। ये प्रवाल के बारे में आप लोग नोट्स में नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रवाल के बारे में बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं परीक्षाओं में। ठीक है, तो इसको नोट कर लो आप लोग। प्रवाल जो है पॉलिप्स कम समय तक जीवित रहने वाले सूक्ष्म प्राणी हैं जो समूह में रहते हैं और इसका विकास छिछले तथा गर्म जल में होता है। प्रवाल का जो विकास है वह छिछले तथा गर्म जल में होता है। इनमें कैल्शियम कार्बोनेट का स्राव होता है, इसमें जो है कैल्शियम और कार्बोनेट का स्राव होता रहता है। ठीक है, प्रवाल स्राव एवं प्रवाल अस्थियां टीले के रूप में निक्षेपित होती हैं। प्रवाल स्राव और प्रवाल जो है अस्थियां हैं वो टीले के रूप में निक्षेपित होती हैं। ये मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। जो प्रवाल हैं वह मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। पहला क्या है? प्रवाल रोधिका। दूसरा क्या है? तटीय प्रवाल भित्ति। और तीसरा क्या है? प्रवाल वलय द्वीप। ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट बैरियर रीफ प्रवाल रोधिका का अच्छा उदाहरण है, है ना। ऑस्ट्रेलिया का जो ग्रेट बैरियर रीफ है वह प्रवाल रोधिका का एक अच्छा उदाहरण है। प्रवाल वलय द्वीप गोलाकार और हार्स सु आकार की रोधिका होती है, है ना। तो ये प्रवाल के बारे में आप लोग अपने नोट वीडियो को पॉज करके नोट्स में इसको नोट कर लीजिए क्योंकि इंपॉर्टेंट है ये, है ना। अब चलिए आगे देखते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पे एक हमको रोचक तथ्य दिया है। क्या आप जानते हैं भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बैरन द्वीप पर स्थित है। मतलब भारत का एकमात्र ज्वालामुखी जो है वह भी अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बैरन द्वीप पर स्थित है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट्स में नोट कर लीजिए। अब आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है। आगे हमें दिया हुआ है विभिन्न भू आकृतियां विभागों का विस्तृत विवरण प्रत्येक विभाग की विशेषताएं स्पष्ट करता है, है परंतु यह स्पष्ट है कि ये विभाग एक दूसरे के पूरक और दे, वे देश के प्राकृतिक संसाधनों में सक्षम बनाते हैं। उत्तरी पर्वत जल एवं वनों का प्रमुख स्रोत, उत्तरी पर्वत जल जो है और वनों का प्रमुख स्रोत यहाँ पे दिया है। विभिन्न आकृतियां भूभागों का विस्तृत विवरण प्रत्येक विभाग प्रत्येक विभाग की विशेषताएं स्पष्ट करता है। जो विभिन्न भू आकृतियां हैं विभागों की विस्तृत विवरण प्रत्येक विभाग की विशेषताओं को स्पष्ट करता है ना। परंतु यह स्पष्ट है कि ये विभाग एक दूसरे के पूरक हैं और वे देश के प्राकृतिक संसाधनों में संसाधनों को समृद्ध बनाते हैं। ठीक है। उत्तरी पर्वत जल एवं वनों का प्रमुख स्रोत उत्तरी मैदान देश है। मतलब उत्तरी मैदान देश के अन्न भंडार हैं। जो उत्तरी पर्वत जल और वनों का प्रमुख स्रोत जो है उत्तरी मैदान देश के अन्न भंडार है। इसमें प्राचीन सभ्यताओं का विकास के आधार पर मिला है। इसमें जो है प्राचीन सभ्यताओं के विकास के आधार पर मिला हुआ है। अब पठारी भाग खनिजों के आधार पर जिसने देश के औषधिकरण में विशेष भूमिका निभाई है। मतलब कि जो है पठारी भाग खनिजों का भंडार है जिसने देश के औषधिकरण में विशेष भूमिका निभाई है। तटीय क्षेत्र जो है मत्स्यन और पोत संबंधी क्रियाकलापों के लिए उपयुक्त है। जो ये है तटीय क्षेत्र जो है वह मत्स्यन और पोत संबंधी क्रियाकलापों के लिए उपयुक्त स्थान है और यह देश के विविध भौतिक आकृतियों में भविष्य और विकास के अनेक संभावना संभावनाएं प्रदान करती है। ठीक है, तो अब जो है आज ये हमारा चैप्टर आई थिंक समाप्त हो चुका है। हाँ जी, तो आज का हमारा ये चैप्टर समाप्त हो चुका है, चैप्टर टू हमारा टोटली कंप्लीट हो चुका है। तो चैप्टर टू में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा है, चलिए एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि चैप्टर टू में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा है अभी तक। थोड़ा लॉन्ग था। देखिए, तो हमारे चैप्टर टू का नाम था भारत की भौतिक स्वरूप, और उसके बाद हम लोगों ने इन सबने प्लेटों के बारे में अच्छे से, ये देखिए सारी प्लेटों के बारे में, इन सब के बारे में अच्छे से डिस्कस किया था। और जो है इस मैप को भी हम लोगों ने अच्छे से सभी प्लेटों को बताया था, कौन सी प्लेट किस तरह से कहाँ पे है, इसके बारे में भी हम लोगों ने अच्छे से पढ़ा हुआ था। और जो है हम लोगों ने मुख्य भौगोलिक विवरण के बारे में भी पढ़ा था, हिमालय पर्वत के बारे में जो है हम लोगों ने पढ़ा था, और हिमालय पर्वत किस तरह से फैला हुआ है इस मैप में हमको आपको समझाया भी था किस तरह से हिमालय पर्वत जो है फैला हुआ है। और यहाँ पे जो है हम लोगों ने इसको बारे इसके बारे में भी अच्छे से डिस्कस किया हुआ था, और सभी शिखर किस तरह से हैं यहाँ पे मैंने आपको बताया हुआ था। और जो है हम लोगों ने पढ़ा हुआ था उत्तरी मैदान के बारे में, और पढ़ा था हम लोगों ने पठारी, कल तो हम लोगों ने कल ही पढ़ा था प्रायद्वीपीय पठार के बारे में, भारतीय मरुस्थल के बारे में, तटीय मैदान के बारे में, और आज जो है हम लोगों ने अभी पढ़ा द्वीप समूह के बारे में। तो आज जो है इस तरह से हमारा चैप्टर ये पूरा कंप्लीट होता है। कल जो है हम लोग चैप्टर थ्री को जो है अच्छे से डिस्कस करें। चैप्टर थ्री में हमारा क्या होगा, अपवाह आई थिंक है ना। चैप्टर थ्री में देख लेते हैं हम लोग क्या है हमारा, जी हाँ अपवाह है चैप्टर थ्री में। तो हम लोग भारत के अपवाह तंत्र के बारे में अच्छे से कल से डिस्कस करेंगे। तो ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही। तब तक के लिए bye bye and take care, और ये वीडियो अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करना।